सो खून की बुंदों से एक वीरे की बुंद बनती है, अगर ऐसे ही वीरे निकलता रहा न, तो मेरे बॉड़ी से सारा खून सूख जाएगा, मैं एकदम कमजोर हो जाएगा, मेरी हड्या निकल जाएगी, गाल पिचक जाएगे, भूग लगना बंद, वजन कमजोर हो जाएग मैं एकदम कर्षकाय टाइप सा हो जाओंगा साथ, इंटरनेट पे उपलब्द आयूरवेदिक दवाईयों के नाम पे मिलने वाले प्रॉड़क्स से थोड़ा सा दूरी बनाई रखो, जैसे आपको ऐलोपेथिक दवाई लेनी है तो आप ऐलोपेथिक डॉक्टर के पास ज अधी को थोड़ी ने पता है कि आप अभी इंटरकोर्स करेंगे या नहीं करेंगे वो तो यही सोच रही है कि आपने कुछ सेक्ष्वल थॉट जो है कुछ ऐसा मूड आपने देखा है बनाया है तो हो सकते हैं आप सेक्ष्वल इंटरकोर्स करें तो आपको उसके लिए वो प्रिपेर कर रहा है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर अनन्त राठी मनोचे किट्सा के उनाशा मुक्ति विशेश अग्या बीका निर राजस्तान से दोस्तों जो धाठ सिंड्रोम को रोग मानने वाले लोगों की अज्यानता के खिलाफ हमने जो एक मोहिम चालू कर रखिये वीडियो में तो उसी कड़ी में हमारा ये अगला वीडियो है दोस्तों कुछ दिन पहले एक 18 साल का लगबग बच्चा आया था और आकर के बोला कि सर मैं तो बहुत परेशान हो गया हूँ और रोज जो है वो पेशाब के साथ-साथ कुछ चिप-चिपा पदार्थ निकल रहा है बोडी के अंदर से और आप इसको कैसे एकर के रोको मैं उसे का इसमें आपको प्रॉब्लम क्या है भई तो के नई सर इसको रोकना बहुत जरूरी है मैंने का क्यों जरूरी है उसने का सर सौ खून की बुंदों से एक वीरे की बुंद बनती है अगर ऐसे ही वीरे निकलता रहना तो मेरे बोडी से सारा खून सूख जाएगा मैं एकदम कमजोर हो जाऊँगा मेरी हडिया निकल जाएगी गाल पिचक जाएगे भूग लगना बंद वजन कमजोर हो जाएगा मैं एकदम करशकाई टाइप सा हो जाऊँगा मैंने का ये तुने पढ़ा कहां से भाई कहां से लाया तो ये जानकरी उसने का डॉक साब मैंने कई वेबसाइटों पर सर्च कर लिया इंटरनेट पर बहुत सी जगे ये लिखावा है कि अगर आपका धारत गिर रहा है तो आपके साथ पविश्य में ये ये होगा अगर आपको रोकना है तो हमारा प्रोड़क्ट मंगवा ये हमारे प्रोड़क्ट किते का है महिने का पंदर अजार रुपे का उसमें मैंने एक बार मंगवा भी लिया और तीन डब्बे आ गए अब उसके अंदर कोई चूरंट थे पता नहीं क्या चूरंट था उसमें क्या था बगवान जाने मैंने उन डिब्बों को भी खाली कर दिया लेकिन दाद गिरना नहीं रुका उल्टा उससे मेरा पेट जरूर खराब हो गया तो मैंने उसे का भाई मेरे एक तो हर इंटरनेट पे उपलब्द आयूरवेदिक दवाईयों के नाम पे मिलने वाले प्रॉडक्ट से थोड़ा सा दूरी बनाई रखो जैसे आपको ऐलोपेथिक दवाई लेनी है तो आप ऐलोपेथिक डॉक्टर के पास जाते है किसके पास जाए और किसको बताए ये प्रॉबलम मैंने का रहे भई डॉक्टर से किस बात की शर्प डॉक्टर से क्या चुपाना है कोई बीमारी को आप नहीं बताओगे तो फिर प्रॉबलम ही होगी आप डॉक्टर से बताते हैं तो सही और पहली बात आप इस चीज़ को समझे कि धात कोई रोग नहीं है मैं आपको फिर से कह रहा हूँ ये एक नॉर्मल फिजियोलोजिकल फिनोमिना है तो इसको क्यों रोकना है आप उसी तरह कह रहे हैं कि डॉक साब मैं सामने मेरे को पसंद तो पावबाजी बहुत है लेकिन कुछ ऐसी विवस्ता किजिए पावबाजी देखे तो मेरे मुँ में लार नहीं गिरनी चाहिए अरे ये कैसे पॉसिबल है भहिया जो बोजन आपको पसंद है उसकी खुश्बू से उसकी एक जहलक मातर से आपके मुँ में लार बनती है बनती है नहीं बनती है बिल्कुल बनती है तो वैसे ही जब हमारे दिमाग में कोई sexual thoughts आती है कोई ऐसा विचार आता है तो फिर हमारी body उसके response में जो है prostatic fluid secret करती है जिसको आप वीरिय समझ रहे हो यह है एक्चुल में prostatic fluid body अपने आपको lubricate कर रही है जो है वो penis के tip पे prostatic fluid आता है तो वो lubricating होता है चिपचिपा होता है ताकि intercourse में आसानी रहे तो body को थोड़ी ने पता है कि आप अभी intercourse करेंगे या नहीं करेंगे वो तो यही सोच रही है कि आपने कुछ sexual thought जो है कुछ ऐसा mood आपने देखा है बनाया है तो हो सकते हैं आप sexual intercourse करें तो आपको उसके लिए वो prepare कर रहा है इसके लिए वो आपको secret करता है prostatic fluid लेकिन आ आप sexually active नहीं होते हैं तो फिर वो जो fluid जो है हमारी urethra के अंदर आ गया है तो urine करने से पहले वो बहार निकल आता है तो इसमें problem क्या है यह तो एकदम normal चीज है तो फिर उसको थोड़ा-थोड़ा समझ आने लगा कि यह तो वास्तों में जैसे हमारे मुह में लार बनती है रिखाने को देखके वैसे ही sexual thought आने पर हमारे जो है वो प्रोस्टेटिक फ्लूट सीक्रीट होता है बॉड़ी से तो यह तो एक normal सी बात हुई तो भी हो बोला कि डॉक साब इसको रोकने के लिए मुझे क्या करना है क्या करूं मुझे आप बताईए मैंने का देखिए पहल इसको रोकने के तीन तरीके हैं या तो आप sexually active हो जाओं आप sexual intercourse करेंगे regularly तो अपने आप जो सीमन जो है वो sexual intercourse के दोरान निकल जाएगा तो आपको धात नहीं गिरेगा नंबर वज तरीक तो बोला डॉक सा मैं तो कुमारा हूँ ना मेरी कोई girlfriend है मैं शादी से पहला ऐसा कुछ नहीं करना चाता तो मैंने का आप ऐसा नहीं करना चाते तो आप masturbate कर सकते हैं जिसमें भी आपका सीमन जो है वो dispose of हो जाएगा उसने बोला डॉक्सा मैं मैस्टरबेट नहीं करना चाहता, मैं इसको सही नहीं समझता, धर्म में भी इसके बारे में कुछ ऐसा लिखावा है, नहीं करना चाहिए, कुछ जगहों पर मैंने पढ़ा इससे बहुत कमजोरी आ जाती है, तो मेरा मन जोए वो बिलकुल भी नहीं म जो ओल्ड सीमन है, जो अब जिसमें अब शुकरानों की क्वालिटी और उनकी लाइफ अच्छी नहीं बची है, उसको बोडी बाहर निकाल रही है, और नया उसकी जगह बनाके स्टोर कर लेगी, जो क्वालिटी वाइज अच्छा है, जिसमें स्पर्म की लाइफ अच्छी होगी, इसलिए बोडी उस पार्ट को डिस्पोज अफ करती है, या तो धात के रूप में डिस्पोज अफ करती है, या फिर नाइट फॉल के रूप में डिस्पोज अफ करती है, तो उसको धिरे-दिरे समझ में आने लगा, कि अगर मैं ये दो पार्ट नहीं कर सकता, तो ब आने वाले अगले वीडियो का नूटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास महुचे जय हिन जय भारत